Hello everyone, desi cooking with Ekta में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ बेसन की सब्ज़ी। ये एक ऐसी रेसिपी है जो कि बहुत ही tasty है और साथ ही में बनाना बहुत ही आसान है। इसे सरसों मसाला के साथ बनाया है, बहुत ही tasty बन के तैयार हुआ है, बिल्कुल मछली का टेस्ट आता है इस इस मसाले के साथ आप बनाएँ तो। आप इस सब्ज़ी को रोटी के साथ खा सकते हैं गर्मा गर्म पराठे के साथ खा सकते हैं और चावल के साथ तो ये बहुत ही tasty और बहुत ही मज़े का लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है एक बाउल और इसमें हम डाल देंगे एक कटोरी बेसन। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक कटोरी बेसन लिया है और उसके साथ ही हम इसमें डालेंगे नमक। तो हमें सिर्फ़ बेसन के अकॉर्डिंग ही थोड़ा सा नमक का यूज़ करना है यहाँ पर। और नमक के साथ फिर हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर और इसके साथ हम डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। तो मैंने यहाँ पे तीखी वाली लाल मिर्च का पाउडर लिया है, आधा छोटा चम्मच हम लाल मिर्च डाल देंगे और साथ में हम डाल देंगे हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर भी मैंने आधा छोटा चम्मच ही लिया है, बहुत थोड़ा सा हल्दी का यूज़ करना है हमें यहाँ पर। और और साथ ही में हमें डाल देना है आधा छोटा चम्मच हींग और हींग डालकर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। पहले हमें सभी मसालों को बेसन में अच्छे से मिला लेना है और इसके बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे इसमें और इसका एक अच्छा सा बैटर बना के तैयार करेंगे। तो बैटर भी हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और यहाँ पे देखिए हमें इसमें कोई भी लम्स गुठलियाँ वगैरह नहीं पड़ने देनी है और एक अच्छा सा बैटर बना के तैयार करेंगे। तो पानी हम थोड़ा थोड़ा यूज़ करेंगे और साथ ही में हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमें ऐसा बैटर चाहिए इसका। इस हमारा तैयार हो गया है। यहाँ पर देखिए हम चम्मच की मदद से आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे हमें इतना पतला हमारा बैटर को बना करके तैयार करना है। ये देखिए हमें इस तरह से हमें इसे चेक कर लेना है। यहाँ पर हमारा बैटर तो तैयार हो गया है और अब हम चलते हैं गैस की तरफ़ और तेल को गरम करते हैं। तो मैंने यहाँ पे फ्राई पैन रखा है गर्म होने के लिए और इसमें हम तेल डाल करके चारों तरफ़ से चारों तरफ़ से बराबर हमें अच्छे से फैला लेना है। तेल का यूज़ हम बस एक बार करेंगे, जब हम फ़र्स्ट टाइम अपना बैटर इसके ऊपर डालेंगे तभी। और अब हम इसमें बैटर ऐड करेंगे तो हमें थोड़ा सा बैटर लेकर के इसके ऊपर डाल लेना है। बैटर डाल के हम इसे अच्छे से फैला लेंगे और अगर आप फ्राई पैन में बना रहे हो तो आपका जो बैटर है ना वो बिल्कुल गोल सा बनेगा और अगर आप तवे पर बना रहे हो तो ये इसका शेप टेढ़ा हो जाएगा, टेढ़ा मेढ़ा बन जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने तवे पे बनाया है और इसे हम तीन से चार रोल कर देंगे और रोल करके हल्का सा हमें इस तरह से प्रेस कर देना है और फिर हम इसे सेपरेट कर लेते हैं। तो इसी तरह से हमें सभी को बैटर जितने हैं हमारे पास, हम सभी बैटर को बना के तैयार कर लेंगे।
तो यहाँ पर देखिए हमने सभी को बना करके तैयार कर लिया है। तवे के ऊपर हम डालेंगे थोड़ा सा तेल और तेल डाल करके हमने जितना चीला रोल बनाया है ना, उसे हम इसके ऊपर इस तरह से रख देंगे। और फिर हम इसे दूसरे साइड से भी गोल्डन करने तक पका लेंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम टू स्लो रखना है। और यहाँ पे देखिए मैं इसे पलट देती हूँ, एक साइड से ये पक चुका है तो अब हम दूसरे साइड से इसे पका लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मेरा चीला रोल एक साइड से कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है और इसी तरह से हमें दूसरे साइड से भी इसे पका लेना है टर्न बाय टर्न। और फिर हम इसे एक बर्तन में अलग सेपरेट करेंगे और इसे हमें ठंडा होने के लिए रख देना है। बार जब हम चीला रोल तवे पे डालेंगे तो हमें उसे ज़्यादा नहीं पकाना है। थोड़े ही समय में हम उसे फोल्ड करेंगे। कुछ तीस सेकंड में ही हम इसे फोल्ड कर लेंगे। अगर वो ज़्यादा पक जाएगा तो फिर उसे फोल्ड करने में प्रॉब्लम आती है, वो बराबर फोल्ड नहीं होता है। तो फिर अभी आपको थोड़ा सा ही करके उसे अच्छे से फोल्ड कर लेना है और यहाँ पर हम इसे अलग कर लेते हैं। और सारे रोल को हमें कट करना है तो आप कोई भी शेप दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे स्क्वायर शेप में काटा है। तो हमें इसे एक साइज़ में सभी को हमें काट करके तैयार कर लेना है और इसके बाद अब हम ग्रेवी बनाते हैं इसका। बेसन की करी बनाने के लिए यहाँ पर हमने कुछ मसाले ले लिए हैं। तो आइए देखते हैं मसाले में हमने क्या यूज़ किया है। तो मसाले में हमने लिया है दो चम्मच सरसों। चम्मच सरसों के साथ हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच धनिया। तो मैंने साबुत धनिया का यूज़ किया है यहाँ पर और उसी चम्मच से हमने यहाँ पर आधा चम्मच जीरा ले लिया है और जीरा के साथ ही हम इसमें डाल देंगे काली मिर्च। तो काली मिर्च की क्वांटिटी हमें 10 से 15 ले लेनी है। तो यहाँ पे देखिए हम काली मिर्च भी डाल देते हैं। मैंने इसमें डाल दिया है लाल मिर्च। तो मैंने चार लाल मिर्च ले लिया, सूखी लाल मिर्च और साथ ही में दो से तीन मैंने हरी मिर्च का यूज़ किया है। तो अगर आपको चाहिए तो आप सिर्फ लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। और मैंने एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा इसे छोटे में काट लिया है और साथ ही में मैंने 10 से 12 लहसुन की कलियाँ ले ली हैं। और इनमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इनका एक अच्छा सा पेस्ट बना के तैयार करेंगे। ये देखिए हमें बिल्कुल बारीक सा पेस्ट बना करके तैयार करना है। और साथ ही में मैंने यहाँ पर टमाटर की दो दो टमाटर को पीस करके प्यूरी बना लिया है। तो इन दोनों को पहले हम तैयार कर लेंगे और फिर हम चलते हैं गैस की तरफ। तो सबसे पहले हम कढ़ाई को गर्म करते हैं और उसमें हम ऐड कर देते हैं तेल। तो तेल हमें यहाँ पर और मैंने यहाँ पे सरसों तेल का यूज़ किया है। एक से दो चम्मच हम तेल डाल देते हैं। उसके साथ हम इसमें डाल देते हैं मेथी के दाने। तो आधा छोटा चम्मच मैंने मेथी का दाना डाला है और साथ में मैंने एक सूखी लाल मिर्च इसमें ऐड कर दिया है। और जब हमारा मेथी और जो लाल मिर्च है ना वो थोड़ा सा ब्राउन हो जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे मसाले। जो हमने सरसों के मसाले पीस कर रखे थे ना वो हम इसमें ऐड करेंगे और इसे हमें मिला लेना है एक बार। अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है, इसे अच्छे से मिला लेते हैं हम।
और इसे मिलाने के साथ ही हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर। तो यहाँ पर हमने एक से डेढ़ चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है और हल्दी पाउडर को डाल करके भी हमें इसे थोड़ा सा मिला लेना है और फिर हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। तो मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का यूज़ किया है, आप रेगुलर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर तीखी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। तो लाल मिर्च डाल करके हमने इसे अच्छे से चला लिया है और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो गैस का फ्लेम हम मीडियम टू स्लो रखेंगे और इसे ढक करके पाँच मिनट तक इसी तरह से पकाएँगे। बीच बीच में आप ढक्कन हटा करके इसे चेक कर सकते हैं। मिनट के बाद आपको ढक्कन हटाना है और यहाँ पर देखिए हमारा जो मसाला है वो पक गया है और तेल देखिए कैसे ऊपर आ गया है ना चारों तरफ। तो आपको अभी इसे मिला लेना है अच्छे से और मिलाने के साथ हमने जो टमाटर की प्यूरी रखी है वो इसमें हम अभी डाल देंगे। मिला लीजिए अच्छी तरह से। और यहाँ पे देखिए हमने मसाले अच्छी तरह से मिला लिया है और मिला करके अब हम इसे ढक करके पकने के लिए छोड़ देंगे। कुछ पाँच से दस मिनट तक हम इसे स्लो फ्लेम पर ढकने के लिए छोड़ेंगे और बीच-बीच में इस तरह से ढक्कन हटा करके इसे वापस से हम चला देंगे और चला करके वापस से ढक करके पकने के लिए छोड़ना है। और इस तरह से हमें दो से तीन बार करना है। और जब हमारा मसाला अच्छी तरह से फ्राई हो जाए, अभी देखिए हमारे मसाले में पानी है, बिल्कुल सूखा मसाला फ्राई होना चाहिए इसका। मैं आपको दिखाती हूँ। जब मसाला इस स्टेज पे आ जाए, बिल्कुल सूखा फ्राई हो जाए, तब आपको इसमें पानी ऐड करना है। तो हम यहाँ पे ठंडा पानी ऐड नहीं करेंगे। में आप पानी गर्म होने के लिए रख दीजिए। और यहाँ पर देखिए हमारा मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है, बिल्कुल सूखा फ्राई होकर के तैयार हो गया है ये। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे और हमें इसमें गर्म पानी ऐड करना है गुनगुना। तो यहाँ पे मैंने पानी गर्म होने के लिए रख दिया था, ये देखिए मैं तुरंत डाल रही हूँ। मसाले हमें पानी में अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए हमने अच्छे से पानी में मिक्स कर लिए सारे मसाले को। और अब आप इसे ढक करके मीडियम टू स्लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ दीजिए दो से तीन मिनट। मिनट के बाद ढक्कन हटाए और यहाँ पर देखिए जो मसाले हैं वो किस तरह से उबल रहे हैं, है ना। पूरा ग्रेवी बहुत ही अच्छी सी हमारी कढ़ी बनकर तैयार हो चुकी है। तो जब इस स्टेज पर आपका ग्रेवी आ जाए तब आप इसमें ऐड कर दीजिए बेसन के पीसेस। तो मैंने एक एक करके इसमें बेसन के पीसेस ऐड कर दिए हैं। बेसन के पीसेस को हमें इसमें डाल देना है। करी में हम डाल करके और इस तरह से डिप कर देंगे। हमें बहुत ज़्यादा इसे चलाना नहीं है, बस हमें इस तरह से डिप कर देना है और फिर हमें इसे ढक करके एक मिनट तक के लिए पका लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने अच्छे से डिप कर दिया है करी में और इसे हम एक मिनट तक पका लेते हैं। और एक मिनट हो चुका है और यहाँ पर सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। गैस को अब हम बंद कर देंगे और अगर हम इसे ज़्यादा पकाएंगे तो फिर जो ये हमारे बेसन के पीसेस है ना वो इसमें टूट जाएंगे। तो हमें इसे ओवर कुक नहीं करना है, बस एक मिनट में ही हमारी सब्जी बन करके तैयार हो जाए। और हमारा बेसन का सरसों मसाला का सब्जी बनके तैयार हो चुका है। आप गैस को बंद कर दीजिए और इसमें ऊपर से आप डाल दीजिए बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो मैंने यहाँ पे बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाला है और बस हमें इसे इस तरह से अंदर थोड़ा थोड़ा डिप कर देना है और इसे हम बहुत अच्छे तरह से नहीं चलाना है, बस हल्का हल्का हम इसे डिप कर देंगे। और हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। और यहाँ पर देखिए सरसों मसाले के साथ बहुत ही tasty सी बेसन की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। और खाने में बिल्कुल ये मछली के टेस्ट का लगता है, बहुत ही tasty लगता है। आप चावल के साथ इसे सर्व कर सकते हैं और या तो आप रोटी के साथ सर्व कीजिए या फिर आप इसे पराठे के साथ सर्व कीजिए। और अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन दबाइए जिससे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। और अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ वीडियो को शेयर कीजिए। और यहाँ पर हमारी बेसन की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। आप कमेंट करके बताइए कि मैं अगली रेसिपी क्या ट्राई करूँ। और अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगी। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ मैं आपसे फिर मिलूँगी। तब तक अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए। Bye bye, take care.